हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इसमें IOC स्टॉक के बारे में। काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, सर IOC के बोनस शेयर्स कब क्रेडिट होते हुए देखने को मिलेंगे, कब डीमैट में शो करेगा, और कंपनी ने अनाउंस भी कर दिया था हाल ही में कि डिविडेंड भी मिलने वाला है, तो डिविडेंड का पेमेंट कब है और किस प्रकार से देखिए यहाँ पे डिविडेंड से पैसा आपको मिलता हुआ देखने को मिलेगा एग्जैक्ट आपके अकाउंट के अंदर। सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सारी ऐसी लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जल्दी से जल्दी मिल सके, ताकि आपको कोई भी वेट ना करना पड़े। इसके लिए एक चीज़ आपको करनी है, वो है नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस। तो चलिए बिना किसी देरी के आप वीडियो को शुरू करते हैं। बात करेंगे इसमें IOC के आज के जो स्टॉक का प्राइस मूव आया, कल के टारगेट के ऊपर भी। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर बोनस के बारे में कि बोनस का आखिर क्या हो रहा है, कब आपको मिलेगा। सो फ्रेंड्स, IOC ने बोनस का अनाउंसमेंट किया था। बोनस यहाँ पे मिलता हुआ देखने को मिला वन इस टू टू के रेशियो के अंदर कि यहाँ पे आपको हर दो इक्विटी शेयर पे एक नया बोनस शेयर मिलता हुआ देखने को मिलेगा। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अभी तक जो रिकॉर्ड डेट है, रिकॉर्ड डेट तो आप सबको पता ही है कि फर्स्ट ऑफ जुलाई थी, फर्स्ट ऑफ जुलाई थी। आज अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो डेट होती हुई देखने को मिल गई है वो वो है फोर, बट टू थ्री याद रखिएगा, काउंट नहीं होगी। जब भी दोस्तों कोई कंपनी बोनस देती है, याद रखिएगा बोनस एक डिटरमाइंड पीरियड के अंदर आपके जो भी है डीमैट के अंदर वो शो होता है। ऐसा नहीं कि आज अगर रिकॉर्ड है, आज रिकॉर्ड डेट है कि फर्स्ट ऑफ जुलाई, तो फर्स्ट ऑफ जुलाई के बाद आपको जो शेयर्स है वो शो करने लग जाएंगे। नहीं, जब भी कोई बोनस शेयर दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है तो उसके क्रेडिट होने का एक टाइम पीरियड होता है। टाइम पीरियड जो होता है वो बेसिकली देखिए डिपेंडेंट है कि कंपनी कितनी फास्ट है प्लस आपका ब्रोकर कितना फास्ट है। ये बात दो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पहली बात तो कंपनी कितना जल्दी कर रही है, दूसरा कि ब्रोकर आपका जो भी है वो कितना जल्दी देखिए उस प्रोसेस को पूरी कर रहा है। अब होता क्या है देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम के अंदर अगर मैं एक एवरेज पीरियड भी लेके चलूँ तो बोनस की एक्स डेट के बाद, यानी रिकॉर्ड के बाद दोस्तों यहाँ पर रिकॉर्ड और एक्स डेट के बाद दोस्तों मान के चलिए कि ये सात से आठ दिन का एक एवरेज टाइम लगता है। सात से आठ दिन के अंदर आ ही जाते हैं स्टॉक्स, बट हाँ ये सात से आठ दिन ज़रूर लगते हैं कि सात से आठ दिन एक एवरेज आप टाइम पीरियड मान के चलिए कि जो स्टॉक है वो आपको डीमैट में तब तक तो शो नहीं होगा, बट हाँ सात आठ दिन के बाद वो बोनस शेयर जो है वो आपको शो करने लग जाएंगे। बोनस शेयर हो, स्प्लिट हो, कुछ भी हो, लेकिन उसमें टाइम पीरियड लग जाता है। टाइम पीरियड में बेसिकली होता क्या है, जो भी बोनस शेयर आएंगे याद रखिएगा वो शेयर जो आने वाले हैं वो है तो नहीं, वो ऐसा तो है नहीं कि पुराने हैं, नए हैं। तो अब वो होगा कैसे, वो पहले स्टॉक का पूरा वैल्यू स्प्लिट हो जाएगा, उसके बाद वो शेयर्स डिवाइड होंगे। तो ये जो शेयर्स का टाइम पीरियड होता है इसको वापस से सबसे पहले तो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर लिस्टिंग करवाना पड़ता है। अब हमारे यहाँ पे दो स्टॉक एक्सचेंजेस है, बीएसई और एनएसई। तो ये बीएसई और एनएसई पहले वो बीएसई एनएसई के द्वारा देखिए यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि आधिकारिक रूप से इनकी लिस्टिंग करवाई जाएगी, तो दोनों में ये भी टाइम पीरियड लगता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें थोड़ा सा टाइम बीत जाता है और सात से आठ दिन के अंदर आपके जो शेयर्स है वो आपको यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। डेफिनेटली तब तक सात से आठ दिन तक अगर आपको शेयर सेल करने तो क्या हम कर सकते हैं? डेफिनेटली नॉट, बिकॉज आपके पास शेयर ही नहीं है तो आप सेल आउट भी नहीं कर सकते हैं, तो उसके अंदर वो टाइम पीरियड लग जाएगा। तो सात से आठ दिन तो आपको डेफिनेटली वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कि पाँच से छः दिन के अंदर भी आ जाए, सात से आठ दिन के अंदर भी आ जाए, लेकिन हाँ वो सात से आठ दिन एक मैक्स पीरियड रहता है कि इस टाइम तक तो पैसा आपको, माफ़ कीजिएगा, आपका जो बोनस शेयर है वो आपका डीमैट के अंदर आपको शो ज़रूर कर जाएगा। तो होपफुली ये आप सबको समझ में आ चुका होगा कि आपके जो बोनस शेयर है वो कब होंगे। ये जो लिस्टिंग है वो बी एस एन एस पे जल्द से जल्द हो जाएगी, फिर जो ब्रोकर है उसके पास आपके शेयर्स पहुंचेंगे, फिर ब्रोकर जो है वो आपके अकाउंट में उसको ट्रांसफ़र कर देगा और इस तरह से जाके प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होती हुई देखने को मिलेगी। डरने की कोई बात नहीं है। जो लोग पहली बार जिनके कभी बोनस लगा है या फिर पहली बार आपने बोनस में यहाँ पर आपको शेयर्स जो है स्प्लिट हुआ है, तो आपको डरने वाली कोई बात नहीं है, आपके शेयर्स जाएंगे कहीं नहीं। अभी डेफिनेटली आपके पोर्टफोलियो में आपको एक हैवी लॉस दिख रहा होगा, बट वो हैवी लॉस जो भी है वो आपको वापस से सेटल होता हुआ देखने को मिल जाएगा जैसे ही जो आपके शेयर्स है वो आपके डीमैट में एंटर कर जाएंगे। तब तक आपको डेफिनेटली यहाँ पर जो स्टॉक्स है उसका लॉस देखना पड़ेगा, उसको देख वो दिखेगा, बट वो बाद में जाके वो पूरा सेटल आउट डाउन आपको होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो चिंता करने वाली एज सच कोई बात नहीं है। अब दूसरी बात निकल के आती है कि बोनस के साथ साथ एक और खबर निकल के आई, वो थी कंपनी के डिविडेंड की। बोर्ड ने दोस्तों यहाँ पे फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया है 3.60 पर शेयर। इसमें से याद रखिएगा जो ट्रांसलेट हुआ है फाइनल डिविडेंड वो है 2.40 पर शेयर जो आपको देखने को मिलेगा। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो डिविडेंड दोस्तों होता है वो कंपनी की एजीएम के बाद मिलता है। तो कंपनी के द्वारा ये इंटीमेशन आ गया था। अब कंपनी ने साफ-साफ कहा क्या है ये आप सब सबसे पहले समझ लीजिए। तो सबसे पहली बात क्या है, fixation of record date for the purpose of final dividend. यहाँ पे कंपनी ने साफ-साफ क्या कहा है कि बोर्ड ने यहाँ पर क्या किया है कि 12 अगस्त 2022 फ्राइडे 12 अगस्त 2022 रिकॉर्ड डेट रखी है ताकि एलिजिबिलिटी हो जो भी फाइनल डिविडेंड पे करने वाली है कंपनी। फाइनल डिविडेंड जो है वो आपको देखने को मिलेगा 2.4 रुपीज़ पर शेयर है, दो रुपये चालीस पैसे प्रति शेयर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको डिविडेंड मिलता हुआ देखने को मिलेगा। यानी अगर आपके पास कंपनी के 100 शेयर है तो आपको यहाँ पर कंपनी जो है वो दो सौ चालीस रुपये देती हुई देखने को मिलेगी एज अ डिविडेंड। अभी जो डिविडेंड है इसमें एक अच्छी बात क्या है कि अगर आपके पास शेयर पहले एक था तो वो तीन में हो गए, पाँच थे, माफ़ कीजिएगा एक था तो वो यहाँ पर आपको एक और करके दो करके टोटल तीन हो गए। यानी जो भी शेयर्स है आपके वो आपको एक एक बढ़ते हुए देखने को मिल गए। तो वो अच्छी बात है कि आपको डिविडेंड भी आपको मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अगर आपके पास यहाँ पर कितने भी शेयर एग्जाम्पल उसमें जो भी बोनस ऐड करके भी कंपनी आपको डिविडेंड दे रही है, तो ये एक अच्छी बात है। और ये अच्छी बात दोस्तों यहाँ पर कंपनी के द्वारा की गई है, वो कह सकते हैं two point four rupees per share. अब 12 अगस्त याद रखिएगा रिकॉर्ड डेट है, ये, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आपका जो नाम है इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा। ऐसा नहीं कि आपको इस दिन पैसा आ जाएगा, आफ्टर द कंपनीज एजीएम, अब एजीएम की डेट अभी तक निकल के आ नहीं, आई नहीं है। जो कंपनी है उसने यहाँ पे साफ साफ कहा था कि subject to the approval of the shareholders of the company in the forthcoming annual general meeting of the company. So ये जब दोस्तों एनुअल जनरल मीटिंग होगी उसके बाद जो आपका डिविडेंड है वो अगले तीस दिन के अंदर आपके जो अकाउंट है, जो भी आपने अकाउंट दे रखा है उसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो देखिए IOC इन लेवल्स पर बुरा भी नहीं दिखता है, प्लस कंपनी के द्वारा अच्छा डिविडेंड दिया जा रहा है। दो रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड बहुत होता है, समझिए। यहाँ पर कंपनी के द्वारा जो डिविडेंड दिया जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है, two point four rupees per share का। तो ये अच्छा डिविडेंड कंपनी द्वारा दिया जा रहा है। तो ये डिविडेंड डेफिनेटली आप इसमें अगर चाहें तो यहाँ पे डिविडेंड के अंदर भी पार्टिसिपेशन कर सकते हैं बारह अगस्त से पहले शेयर्स खरीद के। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। लेकिन हाँ, उससे पहले एक और बात स्टॉक की एक बार प्राइस के ऊपर कर लेते हैं, फिर आगे वीडियो को ख़त्म करेंगे। सो, आज अगर आप IOC को देखेंगे तो स्टॉक बढ़िया कर रहा था, बढ़िया नहीं कर पाया, माफ़ कीजिएगा। लास्ट डेफिनेटली टाइम के अंदर स्टॉक में रिकवरी आई, जो लो बना यहाँ पर करीबन 73.30 का, वहाँ से स्टॉक काफ़ी ऊपर आपको आता हुआ देखने को मिला 74.45, 74.7 का आज का ओपन हाई सेम था, नहीं आपको स्टॉक लगातार गिरावट दिखाया। स्टॉक अगर आप देखेंगे लगातार कोशिश कर रहा है बढ़ने की, बट हाँ ऐसा इतना बढ़ नहीं पाया। एक महीने में पाँच परसेंट डाउन साइड, तीन महीने छः महीने में पाँच परसेंट डाउन साइड, इतना बढ़ नहीं पाया। बट मुझे लगता है कि IOC के अंदर अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो डेफिनेटली कंपनी बुरी नहीं है। कंपनी के फाइनेंशियल्स भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लगातार सुधरते हुए नज़र आते हुए देखने को मिले। डेफिनेटली साल भर साल में कंपनी बहुत बड़ा यहाँ पर कोई आ, कमाल धमाल नहीं कर पाई, बट ठीक है, जो भी नंबर्स आते हुए देखने को मिल रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो बेसिकली मुझे तो इंप्रूवमेंट दिख रहा है। 7.24 का कंपनी का अगर आप देखेंगे एक ईपीएस हो चुका है, जो पिछले क्वार्टर तक सिर्फ 6.69 का था। ईपीएस का बढ़ने का मतलब है कि हाँ कंपनी का बिजनेस बढ़िया कर रहा है। इस बार जब नंबर्स निकल के आएंगे तो अनडाउटेडली काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कि कंपनी किस प्रकार से कामकाज कर रही है, और अगर नंबर्स बड़ा निकल के आते हैं तो डेफिनेटली होल्ड करने के अंदर कोई बुराई नहीं है इस कंपनी के अंदर, जैसे मैंने आपको कहा। तो यही बात है। तो फ्रेंड्स होपफुली वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो thank you friends for watching this video.